KARTA KYA HAI भाई, गाना आ चुका है कर्मा का, जिसके अंदर आपको नजर आएगा एक और फोदू। हालांकि कर्मा का वर्स बहुत ही जबरदस्त है, उसके ऊपर हम बाद में बात करेंगे क्योंकि इस गाने को हम रिएक्ट करने वाले हैं। मैं आपको बता देता हूँ, ऑडियो पहले रिलीज हो गया था और वीडियो देखने का मेरा लिटरली कोई इरादा नहीं है, क्योंकि लिटरली वीडियो के अंदर मुझे एक ऐसी शक्ल नजर आएगी जिसे मैं कतई देखना नहीं चाहता, जिसे हम बोलते हैं रफू। तो भाई अगर हम बात करें, कर्मा का ये गाना आ चुका है, इसके अंदर रफू ने फिर अपनी पिछवाड़ा खोल के बोला है कि मार लो, तो भाई वो वाला सीन है। भाई बोलते हैं भाई के ग्लोरी होल को सेटिस्फैक्शन की ज़रूरत है, तो अभी हम सेटिस्फाई कर देते हैं इनकी इन्हीं फुद्दू हरकतों की वजह से। अरे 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 इनकी इन्हीं फुद्दू हरकतों की वजह से इनको हर बार जूते पड़ते हैं और इसको ये फेम बोलते हैं। इनके लिए ये फेम नॉर्मल भी है क्योंकि जो लोग रैपर्स हैं, जो लोग रैप करके पैसा कमा पा रहे हैं, सट्टेबाजी से नहीं, जो लोग रैप करके पैसा कमा रहे हैं, उन्होंने इन्हें डिस कर दिया था एक टाइम पे, और उस टाइम पे इनके साढ़े तीन मिलियन सब्सक्राइबर थे। और ये कहानी कोई सात साल पुरानी है, और जिस बंदे ने डिस किया था वो आज इक्कीस मिलियन सब्सक्राइबर्स पे है यूट्यूब पे, और ये बंदा चार मिलियन रो रो के कोलैब कर करके मिनते तरले करके पहुंच पाया है। और इस बंदे को तो साले को जहां से ये ढंग से पैसा कमा सकता था वहां से भी लात मार के बाहर निकाल दिया, that is Roadies. और अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ, मैंने लिटरली इसकी सपोर्ट में वीडियो डाला था थोड़े दिन पहले, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि हाँ यार ये बंदा सही तरीके काम करे। और वो कहते हैं ना कि कुत्ते की पूंछ बारह साल नली में डालो सीधी नहीं हो सकती, तो उसी चीज़ को आगे करते हुए भाई ने अपने ग्लोरी होल के अंदर लोगों को कहा है जो मर्जी ठूस दो। अब वो ठूसेंगे हम, क्योंकि भाई ने फिर से बकचोदी पे ली है और भाई का जूते खाने का इतना मन है जिसकी कोई लिमिट नहीं है। खैर मैं वॉयलेंस में बिलीव नहीं करता, जिसका मन करे जाके जूते मारो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन भाई को ये भी समझ में नहीं आ रहा कि सट्टेबाजी से पैसे कमाने को लोग गालियां देते हैं, लेकिन रैपर्स पैसा कमा पा रहे हैं ना, जो कमा पा रहे हैं उनको लॉरेंस बिश्नोई जैसे लोग धमकियां दे देते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे करण औजला, एग्जाम्पल के तौर पे एपी ढिल्लों, एग्जाम्पल के तौर पे सिद्धू मूसेवाला, एग्जाम्पल के तौर पे honey singh, क्योंकि ये लोग बड़े लोग हैं, इन चूतियों को तो कुत्ता नहीं पूछता। लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पे भाई के हिसाब से लॉरेंस बिश्नोई से तो ये डरेगा ही नहीं अगर वो धमकी देगा तो, है ना। पर इसको धमकी देगा भी क्यों, क्योंकि रैपर तो पैसे ही नहीं कमा पा रहे। इसका जो ढंग के रैपर है वो कमा पा रहे हैं, लेकिन ये चूतिया रैपर नहीं है, ये बकचोदीगिरी करने वाला एक कीड़ा है जिसको हर बार कोई ना कोई चप्पल से मार के चला जाता है। इसी तरीके से भाई का भी अब एक गाना है KARTA KYA HAI, कर्मा ने भी देख लो साथ में काम करके इस चूतिए को टपली मार के ये पूछा है, चूतिए तू KARTA KYA HAI.
पर भाई को अकल नहीं आएगी, भाई के गोटे और दिमाग दोनों घुटने में है और वहीं पे लाते पड़ेंगे एक दिन इसको। मैं तो नहीं मारूंगा क्योंकि मैं टोटली वॉयलेंस के अगेंस्ट हूँ, मतलब मैं वॉयलेंस में बिलीव नहीं करता, लेकिन भगवान करे ये ना डरे, क्योंकि इसके हिसाब से वो इंसान डरता है जिसे एक इंसान जो जेल में बैठा हुआ है वो उसने एक इंसान को मार दिया ऑलरेडी, दो लोगों को मारने की धमकी दी और उसको मारने की धमकी देने वाला बंदा डरना नहीं चाहिए। करण औजला कनाडा से दुबई आ गया क्योंकि उसके हिसाब से आज की डेट में आर्टिस्ट सेफ नहीं है। एपी ढिल्लों ने भी यही बात बोली है कि आज की डेट में आर्टिस्ट सेफ नहीं है, तो इसके हिसाब से वो डरपोक हैं। हनी बाजी दिल्ली से दुबई चले गए जस्ट फॉर his safety, तो वो डरपोक हैं। भाई इस भ्रमण चोद को कोई समझाने वाला हो कि भाई तुमसे बड़ा फुद्दू और चूतिया आदमी हमने दुनिया में नहीं देखा। भगवान करे कि जब तुम्हें धमकी मिले, वैसे इसको क्यों मिलेगी, ये कौन सा पैसा कमा पा रहा, पर नहीं सट्टे से कमा लेता, रैप से तो नहीं कमा रहा ये। वो तो दूसरे अंदर की खबर तो सबको ही पता है कि, कि जिन लेबल पे भी इसका गाना आता है उस लेबल को भी ये सामने से पैसे देता है, थोड़ा व्यूज़ डलवा दो, थोड़ा व्यूज़ डलवा दो, क्योंकि जो हालात भाई के गानों का है वो तो सभी को पता है। और कर्मा को पता नहीं क्या सूझी रफ्तार को अपने गाने में लेने की। खैर कर्मा एक अच्छा रैपर है नो डाउट, और कर्मा का वर्स बहुत ही अच्छा था इस गाने में, पर KARTA KYA HAI ये पूछ लेता ना भाई, वैसे ही पूछ लेता क्यों इस फुद्दू को गाने में डलवाना था, नहीं तो मैं भी रिएक्शन कर देता। बाकी यार अच्छा लगा, कर्मा की एल्बम सक्सेसफुल हो जाएगी, लेकिन ये चूतिया वहीं बैठा रह जाएगा, तुम देख लेना। ये पहले भी सलमान खान का कोरस सिंगर ही था, आज भी ये कोरस सिंगर बन के ही रह जाएगा। लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब कर दो।